नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं ज्योतिषकार कमल आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने इस प्यारे YouTube channel ASTRO KAMAL में। दोस्तों, यदि किसी भाई को अर्थ संबंधी तकलीफ है तो जो नवरात्रा आ रहे हैं सामने, या कोई भी नवरात्रा हो, इससे कोई सवाल नहीं कि यही नवरात्रा आए तो ही होगा, कोई भी नवरात्रा आए, नवरात्रा की जो नौ रातें होती है ना, ये नौ रातें बड़ी कीमती होती है, ये नौ रातें बड़ी कीमती होती है। आप एक छोटा सा काम कर लें, बस एक छोटा सा काम कर लें, आपकी अर्थ संबंधी सारी परेशानियां जो है वो मिट जाएगी, तुरंत मिट जाएगी। आप देखते देखते आपको, आपके देखते देखते आपकी आर्थिक स्थिति काफ़ी उन्नत होने लगेगी और किसी चीज़ की घर में कोई कमी नहीं रहेगी। कर्जे में हो, धंधा नहीं चल रहा हो, कुछ भी हो, आप बस एक काम कर लीजिए। ये एक काम करना बहुत बेहतरीन रहेगा, बहुत प्यारा काम है। इस काम के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस काम के लिए आपको एक तो असली मदार होता है ना, असली मदार की रुई लेके आनी पड़ेगी और उसकी नौ बत्तियां बनानी पड़ेगी, बड़ी बड़ी, जितनी बत्ती बना सकते हैं उतनी मजबूत बड़ी बत्ती बनानी पड़ेगी, असली मदार की बत्ती। आप आपसे ऐसे नहीं बनता है तो थोड़ी सी रुई उसमें मिला सकते हैं, रुई मिला करके बत्ती बना सकते हैं। अब उस बत्ती को क्या करना है, लाल रंग में, लाल रंग आता है, मीठा रंग आता है खाने का बाजार में, तो मीठा रंग खाने का आता है लाल कलर एकदम ना, लाल कलर में उसको डुबो करके पहले सुखा लो, सुखा ली। अब आपके पास मिट्टी का एक बड़ा दिया चाहिए। मिट्टी का बड़ा दिया भी आप जानते हो मिलता आराम से, तबीयत से उसको दिखाने की भी कोई जरूरत नहीं। मिट्टी का बड़ा दिया लाइए और मिट्टी के बड़े दिए को लाल रंग से पेंट कर दीजिए। जो कच्चा लाल रंग आता है मिट्टी को पेंट करने का, आप कुम्हार से पूछ लेंगे जो मिट्टी का काम करता है कि लाल रंग कौन सा आता है, तो आपको बता देगा कि ये लाल रंग आता है। वो लाल रंग से आप पेंट कर लीजिए, बाहर से, भीतर से भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है, लाल रंग से आप पेंट कर लीजिए। अब आपको क्या चाहिए, सरसों का ओरिजिनल तेल चाहिए, सरसों का ओरिजिनल तेल चाहिए, सरसों का तेल। सरसों के तेल में ये बाती डुबा करके आपको दक्षिण दिशा जो घर की पड़ती है, रात्रि जैसे ही शुरू होती है, मान लो जैसे नौ साढ़े नौ दस बज गए हैं, उसमें फुल प्रचुर मात्रा में तेल भर दीजिए। प्रचुर मात्रा में सरसों का तेल भर करके दक्षिण दिशा जो घर की पड़ती है ना, दक्षिण दिशा में वो बाती जला दीजिए। ऐसे कैसे जलाएंगे वो मैं बता देता हूँ किस तरह से जलाएंगे। आपको एक बड़ी थाली चाहिए, उस थाली में आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़े से तो मूंग लेने पड़ेंगे, मतलब एक थोड़ी बुद्धि लगानी पड़ेगी किस तरह से काम करेंगे। थाली के अंदर थोड़े से मूंग, साबुत मूंग आपको बिछाने पड़ेंगे और साबुत मूंग के ऊपर पीली सरसों की एक डेरी बिछानी पड़ेगी। पीली सरसों की एक डेरी, साबुत मूंग बिछा दिए। फिर से समझा देता हूँ, थाली आपके पास कोई साफ शुद्ध पीतल की, कांसी की कोई भी थाली हो, नहीं तो स्टील की भी हो तो भी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं होनी चाहिए, बढ़िया होनी चाहिए। तो उस थाली में क्या करना पड़ेगा आपको, जो साबुत मूंग आते हैं ना बाजार में, साबुत मूंग की एक तर बिछा दो खाली, एक तर मतलब बिल्कुल पतली सी हल्की सी आप बिछा दो।
थोड़ा सा मूंग उसमें साबुत बिछा दो और उस मूंग के ऊपर आप कोई कपड़ा दो या नहीं दो, लाल कपड़ा हो ऐसा कुछ दे करके फिर उसके ऊपर पीले, पीली सरसों आती है ना, पीली सरसों की एक डेरी आप उस पर बना दो, मतलब थोड़ा सा सरसों ज़्यादा होना चाहिए। तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप पीली सरसों की ढेरी बनाओ ना तो उसके चारों तरफ थोड़े थोड़े हरे हरे मूंग उसके चारों तरफ रख दो। पीली सरसों की ढेरी बन गई, ढेरी के चारों तरफ मूंग रख दिए। अब वो मूंग आपको अलग निकालना है, ध्यान रखना। <coughs> नौ दिन आपको ये दीपक जलाना है। दक्षिण दिशा की तरफ रख करके ये दीपक आपको नौ दिन तक जलाना है। सरसों के तेल का कलर में डूबा हुआ, लाल कलर में डूबा हुआ ये तेल आपको जलाना है और थोड़ा सा उसमें है ना तिल, काले तिल और पीली सरसों आप उस तेल में डाल दीजिए। जिस समय आप दीपक जलाएं उस समय डाल दीजिए। रोज बत्ती चेंज होगी, दीपक जहां है वहीं रहेगा, तेल बदलेगा, खाली दीपक, दीपक की बत्ती बदलेगी और कुछ नहीं बदलेगा। रोज आप जो दीपक करो उसमें थोड़ा सा पीला सरसों का दो चार दाना और दो चार दाना तिल का आप रोज डालते जाओ। नौ दिन तक ऐसा डालते जाओ। नौ दिन के बाद में क्या करना है आपको, नौ दिन के बाद में जो हरे जो मूंग है उन सबको छांट करके अलग कर लो और छांट करके अलग करने के बाद में अब आपके पास बचती है पीली सरसों। तो पीली सरसों बचती है तो अब क्या है, पीली सरसों को अलग कर लो। जो मूंग आपके पास बचते हैं ना, उस मूंग में दो इलायची, दो लौंग, चांदी का सिक्का और जो कौड़ी होती है वो कौड़ी, ऐसा मिला करके आप, और श्रीयंत्र को छोटा सा हो तो वो लाल कपड़े में बांध करके आप अपनी तिजोरी में, गले में, दुकान में कहीं भी उसको रख दो। और जो अब जो आपके पास बचता है ना वो क्या बोलते हैं, पीली सरसों। पीली सरसों को आपको क्या करना है, आपको ऐसा लगे कि आर्थिक कष्ट कुछ बढ़ रहे हैं या आर्थिक कष्ट हैं तो आपको क्या करना है, एक धूप करना है, है ना, धूप, लोबान का धूप करना है, मतलब कोयले जला करके थोड़े से उनमें लोबान का धूप करना है। उस धूप में क्या करना है, उन कोयल जलते हुए कोयलों में आपको पूरे घर में थोड़ा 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 करके पीली सरसों जलाते जाइए और पूरे घर में या पूरी दुकान में उसको घुमाते जाइए। बस घुमाने की देर है, आर्थिक संकट आपके यूं पल भर में कट जाएंगे, आपको पता तक नहीं चलेगा। इतना फर्स्ट क्लास उपाय है, इतना शानदार उपाय यदि आपने कर लिया तो आपके जीवन में जो कोई भी आर्थिक संकट हो, कितना ही बड़ा आर्थिक संकट हो, देखते देखते चला जाएगा, खत्म हो जाएगा और आपका जीवन बड़ा स्मूथ हो जाएगा, मस्त हो जाएगा, आलीशान हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। पहली बार यदि आप हमारे चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, पास में जो बेल आइकॉन का बटन है वो दबा देना ताकि हमारी जानकारी पूर्ण ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले आपके पास आ सके। जय श्री कृष्णा दोस्तों।